यह हैं हमारे गाउं का सबसे प्रसिद मंदिर सोबन मंदिर के नाम से फेमेस है और यहां बहुत दूर दूर से लोग आते हैं दर्सन करने तो पूरा वीडियो सही से नहीं बना है क्योंकि मैंने यह वीडियो बाइक पे बनाया था इसलिए थोड़ा सा हिला हुआ है और कोशि इसकी है कि आप लोगों को पूरा मंदिर दिखा सकूं हाई फ्राइंट्स वेलकम बैक टू माइन यू व्लॉग और मैं हूं सुदा तो जैसा कि आप लोगोंने मेरे निव यर के व्लॉग में देखा होगा मैं अभी अपने होम टाउन में हूं तो अभी मैं घूमने आई सबसे प्राचीन मंदिर में तो मंदिर के अंदर का तो कुछ भी नहीं दिखाऊंगी आप लोगों को बस बाहर से दिखाऊंगी मंदिर कितना बड़ा है और यह पीछे मेरी सिष्टर है और सब आगे भाग गए हैं बस ब्लॉग बनाने के चकर में मैं ही पीछे रह गई हू यह हमारे यहां का हनमानगजि मंदिर फिराच को मं बस बाहर में एक हनमानजी का मंदिर बनाय ग्या है, महा पर आप पूजा करनी में प्रिशाद, भोग नैव 채 जो भी चड़ाना है, यह पर चड़ा सकते हैं, बाकी कुरे मंदिर में कहीं कुछ नहीं चड़ता है, तो बस अब ही यहां से जुन इंट्री करते हैं हों पर बाहरी बनारे मंदीर के बाद भाग जाती है जील पुल के उपर से होग के जाते हैं और आप देख सकते हैं कि दूर से आपको चुटा-चुटा बना हुआ दिख रहा होगा है यह जाली में लोग यहां यह इधर राम मंदीर है और यह मंदीर है पेड़ बहुत है इसलिए आप लोगों को दिख नहीं रहा होगा आप लोगों को मेरे पीछे यह यूके लिफ्टिस के पेड़ दिख रहा होंगे जो की मंदीर के चारों तरफ पेड़ है बहुत ही हरियाली है तो पूरा व्यू तो आप लोगो नहीं दिखा पाऊंगी क्योंकि यहां पे न मोबाहिल कैमरा समवना है तो जो भी ब्लॉग बना कि मुध्त आया है प्यां कि उन्म आप यूच ठाइसरे रहा है रहा है दिखा प्लॉग कर देजिए ine мल्सर सब्सक्राइब करें और यह बस चारों तरफ तो अभी हम लोग ना सेंटर में खड़े हुई है यहां के सेंटर में जो एक हुआ है यहां के सट्टर में है अब चलते हैं यहां पर फुरा मंदिर तो गूम लिया हमने पुर्शाद वगारा कुछ नहीं कराया था तो अभी अभी पुर्शाद ले लिया है बस अभी यहां पर चलाएंगे और सीधे घर चलेंगे पुर्शाद चड़ा के मैं आ चुकी हूँ बाहर और यह देखिए बच्चे आदी और दिव्यांशू हैं खेल रहे हैं बाई भी यहां पर खड़ा हुआ है तो यहां पर कार पार्किंग है और कार पार्किंग बिल्कुल फ्री है यहां पर कोई चार्ज नहीं लगता है कही और झाज करने के अल्ब हो रहे हैं तो यह देखिए बापिन बार कंदेग हैं मंदीर के अदर बिल्कुल कारनार यहां से पैदल जाना था बच्चा पार्टी का किसी कमन नहीं होता है आने का और रिशू भी नहीं आया है रिशू घर पर इपड़ा हुआ है और बच्चा पार्टी आया है सब तो भी खिला नहीं है मिलेंगे तो खिला देंगे यह हैं यहां की market तो यह डेली लगती है market यहां पे अपना प्रशाद ले सकते हैं खाने पीने की चीज़ें ले सकते हैं और यह देखिए पीपल के पेड़ पे कितने सारे कवे बैठे हैं तो शाइर में तो आजकल कवे देखने कोई नहीं मिलते हैं और यहां पर देखिए हम लोग सब पैदल भी आज आते थे और यह देखो समोसे आ गए इन लोगों के इन को बता हरी हूँ है यह जहां पर अम लोग कड़े ना अपने कॉलेज के पास खड़ी हूं कॉलेज नहीं स्कूल तो उस समय टैंप तक स्कूल था तो यहीं पर पड़े हैं इधर सामने यह द और यह लगी है यहां पर सबजी बजार तो केवल मंगलवार को ही यहां पर सबजी की बजार लगती है बाकी परशाद वगएरा खाने पीने की शौप तो डेली रहती है पूचो पूचो आले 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 वाई और पूचो को नहीं ले गए थे लोला था और यह दे तो प्लूटो और रोकी डूथ की अच्छे से खलते हैं दोनों और यह देखिए रॉखी सबस्क्न सब्सक्र फ्लूटो इतना च्ड़ रहा था यह भी फ्लूटो को प्यार कर रहे हैं तो फ्लूटो बस यह सोचता है मुझे ही प्यार करें रोकी को कोई प्यार ना खरें प्रेंड्स आप लोग देखिए मेरे माई के का घर तो यह देखिए उपर यह इतनी बड़ी रेलिंग है तो काफी लंबा चोड़ा बड़ा घर है तो सहर में तो इस गर की कितनी कीमत होगी और यह देखिए बार गाड़ी खड़ी है और यह सब देख सकते हैं तो सर्दियों में कपड़े नहीं सूख रहे हैं सब बार ही पड़े हुए हैं और इधार यह सामने बहुत बड़ा प्लोट है महां बैस बगएरा बंदी हुई है और दरवाजे पर एक नीम का पेड़ भ लगा हो तो प्लीज वीडियो को लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए मिलती हूँ एक और नए व्लॉग में जब तक के लिए बाबाए